Welcome to CIVIL ENGINEERING GROUP. आज हम आपके लिए सैंड से जुड़ी तमाम जानकारी लेकर आए हैं। सैंड क्या है, इनके क्लासिफिकेशन, इनके टाइप्स, तमाम चीज़ों की जानकारी आपको हम देंगे और पूरे डिटेल से देंगे। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं सैंड क्या है। देखिएगा, sand is an organic material, it consist of small angular. ठीक है, तो आप समझ गए होंगे सैंड। अब देखिएगा, क्लासिफिकेशन ऑफ सैंड की अगर बात करते हैं अकॉर्डिंग टू नेचुरल सोर्सेज, तो ये तीन प्रकार के होते हैं, river sand, pit sand, sea sand. ठीक है, ये तीन सैंड आपके हो गए। रिवर से मिलने वाले सैंड को रिवर सैंड कहते हैं, पुरानी नदी से निकलने वाले सैंड को पिथ सैंड कहते हैं, और समुद्र से जो सैंड निकलते हैं उसको सी सैंड बोलते हैं। इसमें मैंने एक आर्टिफिशियल सैंड को ऐड किया है, बट ये सैंड आपको नेचुरल सोर्सेज से नहीं मिलते, इनको बनाने पड़ते हैं। इसमें रॉक से ये सैंड हम बनाए जाते हैं, बहुत महँगे होते हैं, इसलिए इनका प्रचलन न के बराबर है। अब देखिए, classification of sand based on the grain size. अब अगली बारी मेरी आती है कि दाने के प्रकार के आधार पर सैंड कितने प्रकार के होते हैं। देखिएगा, ग्रेन साइज के आधार पर सैंड तीन प्रकार के होते हैं, फाइन सैंड, कोर्स सैंड और ग्रेवल सैंड। इसके अलावा मैंने एक टेबल आपके लिए बना दिया, पहले इन तीनों को आप समझ लें। तो फाइन सैंड का मतलब क्या होता है, इनकी साइज कितनी होनी चाहिए, 1.587 mm। यूज फॉर प्लास्टिक वर्क, इनका वही प्लास्टर वर्क में किया जाता है। और सीव से ये क्या होना चाहिए, क्लियर इनकी ओपनिंग होनी चाहिए। सी मतलब होता है छलनी, इंडियन स्टैंडर्ड की जो छलनी होती है इसके अलग अलग नाम और नाम होते हैं। इसके, इसकी बात हम करेंगे टेस्ट ऑफ सैंड में। कोर्स सैंड की बात अगर करते हैं तो देखिए इनकी साइज कितनी होनी चाहिए, 3.175 mm। ठीक है, इनका यूज कहाँ किया जाता है, मेसनरी वर्क में किया जाता है। ग्रेवल सैंड की अगर हम बात करते हैं तो ये सैंड का साइज कितना होना चाहिए, 6.62 mm। और इनका यूज कहाँ करते हैं हम, कंक्रीट वर्क में, चाहे कोई भी कंक्रीट वर्क हो, रूफ स्लैब हो, लिंटर हो, ग्राउंड बीम हो, प्लिंथ बीम हो, एटसेट्रा। एक टेबल और है मेरे पास, यहाँ देख लीजिएगा, serial number, types of sand और ग्रेन साइज। वेरी पहला है मेरी वेरी फाइन सैंड 0.0625 mm से लेकर 0.125 mm तक, फाइन सैंड 0.125 mm से लेकर 0.25 mm तक, मीडियम सैंड 0.25 mm से लेकर 0.50 mm तक, कोर्स सैंड 0.50 mm से लेकर 1 mm तक और वेरी कोर्स सैंड वन एक एम एम से लेकर 3 एम एम तक। ये हो गया, आप इसको नोट कर लेंगे और याद कर लेंगे। जो आपको ध्यान रहे कि जो बिल्कुल जो है फाइन सैंड है उनका यूज प्लास्टर वर्क के, के लिए किया जाता है। ठीक है, अब एक सवाल यहां पर आता है कि फाइनेस्ट मॉडुलस क्या है, what is the finest modulus in sand. तो फाइनेस्ट मॉडुलस का मतलब होता है, एक लाइन में आपको समझा देता हूं कि किसी बालू के या सैंड के ढेर में उसका जो हम लगा के रखते हैं उसमें सबसे छोटे कण और बड़े कण के बीच के रेशियो को हम फाइनेस्ट मॉडुलस कहते हैं। टेस्ट ऑफ सैंड में इस पर डिटेल में आपको हम जानकारी देंगे।
देखिए एक टेबल है मेरे पास, वैसे तो इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे जिस पर हमने एक लेक्चर दिया है स्पेशली बल्किंग ऑफ सैंड पर, तो वहां जाके आप पूरी जानकारी आप वहां प्राप्त कर सकते हैं। बट ये, ये जो टेबल है जिसको मैंने उस टेस्ट में शामिल नहीं किया था, यहाँ मैं ऐड कर रहा हूँ। अब देख लें, bulking of sand moisturise contents percentage by weight, ठीक है। दूसरा आपका हो गया percentage of building, sorry percentage of bulking of sand, ठीक है। दूसरा हो गया percentage of bulking of sand. तो देखिएगा, अगर पहला, अगर एक की बात करते हैं मॉइस्चराइज कंटेंट बाय वेट, तो इसका फाइन में फाइन सैंड का परसेंटेज कितना होगा, 16, मीडियम का 8 और जो है कोर्स का 6, ठीक है। उसी तरह दो में हो गया तो उसका फाइन का होगा 26, 16 और 12। तो इस तरह से तमाम ये जो है टेबल मैंने आपके लिए बना दिया, यहाँ से नोट कर लेंगे, आपको इससे पता चल जाएगा कि कितने परसेंट मॉइस्चराइज कंटेंट्स होंगे तो वो कितने परसेंट बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपके ये टेबल मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब चलिए जानते हैं हम टाइप्स ऑफ सैंड के बारे में। तो अब हम जो तमाम सैंड को हमने एक साथ किया है, तो ये आपको 21 प्रकार के सैंड के बारे में आपको अभी हम बताने वाले हैं। हाँ, 21 प्रकार के सैंड के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं अभी। और इसमें एक सैंड को मैंने ऐड नहीं किया, आर्टिफिशियल सैंड, ठीक है, इसको मैंने यहाँ ऐड किया था। बाकी इस, इस तीनों सैंड को ही मैंने वहां ऐड किया है। मतलब टोटल सैंड को पूरे विश्व में जो सैंड मिलते हैं मैंने सबको एक साथ करके आपके लिए एक जगह कर दिया है। तो चलिए देखते हैं ये सैंड कौन कौन से हैं। ठीक है, टाइप्स ऑफ सैंड आपको हम बताने वाले हैं। कुछ सैंड यहाँ पर है, आप इनको देख लें, ठीक है। अलग अलग प्रकार के ये सैंड है, इनके बारे में आपको आगे बताने वाले हैं। देखिए टाइप्स ऑफ सैंड, तो जो यहाँ से जो मैंने 21 प्रकार के सैंड लिए हैं देख लीजिएगा। पहला है कोरल सैंड, दूसरा है ग्लास सैंड, तीसरा है इमेच्योर सैंड, चौथा है जिप्सम सैंड, और उसके आगे है देखिए world sand, silica sand, pith sand, river sand, sea sand, green sand, desert sand, mix carbonate silicate sand, olivine sand, volcanic sand और volcanic sand, lithic sand, granite sand, heavy mineral sand, sand with hematitic pigment, continental sand और क्वार्टर सैंड। ये 21 प्रकार के सैंड हो गए, इनको आप याद कर लेंगे। और चलिए इन, इन सैंड के डिफिनेशन भी मैंने लिख रखे हैं और आपके लिए मैंने नोट्स बना दिया है, तो चलिए देखते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर आपके लिए नोट्स बना दिए हैं और लिख भी दिया है इसके डिफरेंट टाइप ऑफ सैंड के बारे में, ठीक है। इसको आप पढ़ के इजीली समझ जाएंगे। और देखिए क्या पहला क्या था मेरा, कोरल सैंड था, दूसरा था ग्लास सैंड, ठीक है। देखिएगा this types of sand mainly consist of silicon dioxide and this is the main element in this types of sand. तो इस तरह के सैंड में क्या होते हैं, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, ठीक है, ये मेन एलिमेंट्स इस सैंड के होते हैं। उसी तरह के लाइन में मैंने सब सैंड का डिफिनेशन आपके सामने यहाँ लिख दिया है, जिसको आप पढ़ के इजीली समझ जाएंगे और आप इसको नोट कर लेंगे। और ये कोई बहुत मुश्किल नहीं है कि आप पढ़ के नहीं समझ पाएंगे, इसलिए मैंने इस पर ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया। मुझे, मुझे ऐसा नहीं लगा कि हर को पढ़ पढ़ के आपको बताने की ज़रूरत है, इसलिए मैंने सिर्फ यहाँ एक्सप्लेन कर दिया है कि आप यहाँ से समझ जाएंगे। फिफ्थ सैंड देखिएगा, आठ नंबर पर मेरा रिवर सैंड था, देखिएगा इसके बारे में, रिवर सैंड के बारे में भी आपको मैंने बताया। इस तरह नौ नंबर पर मेरा है सी सैंड, देखिएगा दस पर मेरा है green sand, have some greenish materials, ठीक है। Desert sand, various desert which is find in the various desert. उसी तरह होता है lithic sand, mix carbonate silicate sand, सबके बारे में मैंने लिख रखा है। चौदह नंबर पर है मेरा वॉल्केनिक सैंड, ठीक है। फिफ्टीन पर मेरा है ग्रेनाइट सैंड, देखिएगा ऑल्विन सैंड, इस सब के बारे में मैंने डिफिनेशन आपके लिए लिख दी है, यहाँ से आप नोट कर लेंगे। एक लाइन में है, आप पढ़ के आप बिल्कुल समझ जाएंगे कि वॉल्केनिक सैंड किसे कहते हैं, मैंने यहाँ देखिएगा नोट कर दिया है। तो ये सत्रह हो गए। देखिएगा अठारह में heavy mineral sand, in this types of, type of sand there are some high mass molecules found and can make a stable structure, ठीक है। उसी तरह सैंड स्वीट देखिएगा हेमेटेटिक पिगमेंट, इसके बारे में मैंने बता दिया है, ठीक है। तो तमाम सैंड जो थे आपको इसके बारे में मैंने यहाँ पर क्वार्टर सैंड सबके बारे में किस टाइप के सैंड के बारे में आपको मैंने बता दिया, यहाँ से आप नोट कर लेंगे, पढ़ के एक लाइन में समझ जाएंगे, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं depending on the particle grain size the sand is divided into four class. देखिए हमने वहां भी आपको बात की, यहाँ भी फोर क्लास में मैंने इसको बांटा। देखिएगा वेरी कोर्स, कोर्स, मीडियम और फाइन, इसका आपको साइज मैंने वहां बता दिए थे। देखिएगा classification of sand according to size A S T M. A S T M का क्या मतलब होता है, American Society for Testing Materials, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग देखिएगा फाइन सेट क्या होना चाहिए, सिव नंबर सोलह से आपको ये होना चाहिए। इसका जो है पार्टिकुलर शुड पास सोलह नंबर सिव से होना चाहिए। इसका यूज प्लास्टर वर्क में किया जाता है। और डी, और दूसरा सैंड जो है देखिएगा ये आपको सिव नंबर आठ से पास होना चाहिए। इनका वर्क जो है मेसनरी वर्क में करते हैं। और कोर्स सैंड इनके पार्टिकुलर, पार्टिकल्स जो हैं should be pass through number of sieve number चार। The types of sand is very suitable for concrete work. ये सैंड जो होते हैं कंक्रीट वर्क के लिए सुटेबल माने जाते हैं। इसकी जो है मैंने टेस्ट के तरीके भी आपको बता दिए। तो I hope कि ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा, ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और इसको नोट करें और पढ़ें और कुछ सीखें। जो मेरा पर्पस है आपको सिखाने का वो पूरा। एक बात आपसे हम और कहना चाहें, कोई व्यक्तिगत टिप्पणी मेरी नहीं है, किसी के लिए व्यक्तिगत टिप्पणी मैं नहीं कर रहा हूं कि किसी को बुरा लगे, बट एक चीज़ मैं यूट्यूब पर जब से हम हैं, काफ़ी दिन से, दो साल से ज़्यादा हुए, और हम देख रहे हैं कि अगर व्यू की व्यूज़ की बात कीजिए तो जो एजुकेशन से रिलेटेड जो भी वीडियोज़ हैं या लेक्चर हैं उनके व्यूज़ नहीं है। तो दो ऑप्शंस, दो बातें हमारी समझ आती हैं। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना इस बारे में कि क्या बच्चों को पढ़ने में रुचि नहीं है या फिर बच्चे जो है पढ़ना नहीं चाहते हैं। बाकी चीज़ों पर बात कीजिए, बाकी अगर किसी टॉपिक पर भी अगर वीडियोज़ हों तो उसके व्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं तो लोग उसे ही पसंद करते हैं और पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोज़ को व्यूज़ नहीं मिलते हैं। आप अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर लिखें, क्योंकि हम अपने समय की अगर बात करें तो जब हम लोग पढ़ते थे बड़ी मुश्किल होती थी, क्योंकि कॉलेज के अलावा बाद में हम लोगों को समझाने वाला कोई नहीं था ना। उस वक्त यूट्यूब इतना पॉपुलर था या यूट्यूब के की नेट इतना पॉपुलर था कि हम लोग उसके ज़रिए कुछ कर पाते, तो वहाँ से हमको कोई हेल्प नहीं मिलती। आज जबकि यूट्यूब हमारे पास है और इस पर बहुत सारे वीडियोज़, हर लेक्चर अवेलेबल हैं, इन्हीं करके मेरा ही अवेलेबल, बहुत सारे जो ऐसे हैं जो क्वालिफाइड लोग हैं जिनका अवेलेबल है। तो अब जो है कुछ सीखना चाहिए, हम सीखना चाहिए स्टूडेंट को, आप सबको। तो आप अपनी कीमती राय ज़रूर दें। शिकायत या सुझाव के लिए कमेंट कर सकते हैं आप। That's all.